नमस्कार दोस्तों, तो आज मेरे पास गाड़ी है XUV 500 और आज मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप कि जब आपकी XUV 500 का टायर पंचर हो जाता है या किसी किन्हीं कारण से आपको उसको खोलना पड़ता है तो जो स्पेयर व्हील है उसको आपको रिमूव कैसे करना है और जो आपने टायर उतारा है उसको आपने दोबारा रिफिट डिक्की के नीचे जो स्पेयर व्हील मैकेनिक होता है वहाँ उसको आपने कैसे फिट करना है। तो ये सारी चीज़ें मैं बताऊंगा और किन किन चीज़ों का आपको ध्यान रखना है वो भी आपको मैं अवश्य बताऊंगा। तो बने रहिए वीडियो के साथ में। और ये देखें, ये जो मैं आपको दिखा रहा हूँ यहाँ पे इसकी लोकेशन कि ये जो नट है 21 का, ये स्पेयर व्हील mechanism में 21 का सॉकेट यहाँ पे लगेगा और सेम वही जो स्पैनर है वो लगेगा आपका व्हील नट में, व्हील के नट को रिमूव करने में सेम है, जिसको आप बोलते हैं व्हील ब्रश, वो दोनों एक जगह लगेंगे। तो ये देखिए दोस्तों, ये नीचे ये मैंने ऊपर से जो स्पेयर व्हील mechanism है 17-21 के नट को उसको मैंने रिमूव कर लिया है, उसको मैंने एंटी क्लॉकवाइज घुमा लिया है और अब मैंने नीचे व्हील लगा लिया है। ये देखिए व्हील मैंने उतार रखा है और इसको मैं अभी रिफिट करूंगा स्पेयर व्हील mechanism में, डिग्गी के नीचे इसको कैसे फिट करना है ये देखिए। और इसमें ख़ास ध्यान देने वाली बात ये है कि आपने क्या करना है, व्हील को जो जिस डायरेक्शन पे मैंने रखा हुआ है, ये देखिए दोस्तों, जो व्हील का जो ये रिम है, रिम को आपने क्या कर रखा है ऊपर, ये देखिए जो इसका जो एलॉय हम बोलते हैं ये है, ये ऊपर की डायरेक्शन में है। और जैसे ही आपने यहाँ पे इसको, अब मैंने आपको बताया कि कैसे इसको आपने प्लेस करना है और ये देखिए उसको फिर आपने क्लॉकवाइज डायरेक्शन में घुमा देना है। जो स्पेयर व्हील mechanism है, जो नट है, उसको आपने क्लॉकवाइज डायरेक्शन में घुमा देना है। ये देखिए दोस्तों, जैसे जैसे आप इसको रोटेट करोगे क्लॉकवाइज डायरेक्शन में, वैसे वैसे ही ये व्हील क्या है ऊपर की तरफ जाएगा। तो ये इसमें ध्यान बस यही देना है कि आपने किस डायरेक्शन में व्हील को, जो डायरेक्शन ऊपर की तरफ आपने कौन सी डायरेक्शन करनी है, तो ये आप सबसे ज़्यादा ध्यान देने वाली बात है। दोस्तों अगर आप वीडियो देख रहे हैं और वीडियो आपको अच्छा लग रहा है तो वीडियो को लाइक करें और यार चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, ताकि ऐसे ही नॉलेज वाले वीडियो आपको मिलते रहें और वो भी इसी चैनल पर मिलेंगे। और ये देखिए दोस्तों, टायर बिल्कुल जो है ऊपर जा रखा है और यहाँ पे इसको ना आपने फुल टाइट कर देना है। और दूसरी चीज़ ध्यान देने वाली बात यह है कि आपने इतना भी टाइट नहीं कर देना है कि ये जो मैकेनिज़्म है ये टूट जाए यहाँ पे, क्योंकि यहाँ पे इसको टूटने के चांसेस रहते हैं। ये देखिए डायरेक्शन मैं फिर दिखा रहा हूँ आपको कि व्हील कौन सी डायरेक्शन में यहाँ पे आपने फिट करना है। तो।